यह दवा खिलाकर मात्र दो दिन के अंदर आप अपने बकरे को मोटा ताजा कर सकते हैं। यदि बकरे का वजन बढ़ाना चाहते हैं ना, तो मैं जो इस वीडियो में जो दवा बताऊंगा, यदि यह दवा आप केवल दो दिन खिला देते हैं तो दो ही दिन में आपके बकरे का वजन बढ़ जाएगा, इतनी गारंटी वाली दवा है। और यह दवा आपके बकरे को मोटा ताजा करने के साथ साथ उसका वजन के साथ साथ उसकी ऊंचाई तक को बढ़ाएगा। यानी यदि आप छोटे से बकरे को यदि यह दवा देना चालू कर देंगे, यदि यह formula देना उसको चालू कर देते हैं, तो जो बिल्ली जितना बकरा रहता है ना, उस बिल्ली जितने बकरे को यह पहाड़ हाथी जैसा बकरा बना देगा यह दवा यदि आप उसको दे देते हैं। तो दोस्तों इस दवा में ज़्यादा आपको कुछ मार्केट से लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सब कुछ आपके घर पे रखी चीज़ें। यदि यह दो चीज़ें, मात्र यह दो चीज़ें यदि आपके घर में रखी और यदि आप अपने बकरे को यदि खिला देते हैं तो पहले ही दो दिन में आपको रिजल्ट इसका मिल जाएगा। पहले ही दो दिन में आपको पता लग जाएगा कि वास्तव में यह दवा काम कर रही है। तो दोस्तों वह दवा कौन सी है, हमें कैसे देना चाहिए, कितने बड़े बकरे को देना चाहिए और कितने दिन तक देना चाहिए और किसे हमें नहीं देना चाहिए और किस दिन हमें इसको बंद करना चाहिए, ये संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, हमारी वीडियोस को भी लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बाद में शेयर भी करें। तो दोस्तों आइए बिना देर करे वीडियो हम शुरू करते हैं। दोस्तों बकरे का वजन कौन बढ़ाना नहीं चाहता? हर पशु मालिक चाहता है कि मेरा बकरा बड़ा हो जाए, मेरा बकरा हाथी जैसा हो जाए, मेरे बकरे का इतना वजन हो कि मैं आसानी से उसको खूब सारे पैसों में बेच सकूं और अच्छा मुनाफा कमा सकूं। यदि आप भी मुनाफा कमाना चाहते हैं तो यह दवा आज से ही देना चालू कर दीजिए। यदि आप बकरे रख रहे हैं, बहुत ज़्यादा बकरी पालन कर रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा गोट फार्मिंग करते हैं, लेकिन आपके बकरे बहुत ज़्यादा दुबले पतले रहते हैं, आप उनको बहुत सारी दवा खिला देते हैं लेकिन फिर भी वजन नहीं बढ़ रहा है ना, तो अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है दोस्तों। बस आपको यह वीडियो पूरी अंत तक जरूर देखनी है। इस वीडियो में आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, क्योंकि यदि एक भी दवा छूट गई है तो आपके बकरे का वजन नहीं बढ़ेगा। सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए, वह दो फार्मूले आपको करना ही करना है। उससे पहले आपको सबसे पहले यदि आपका कोई सा भी बकरा हो, चाहे छोटा बकरा हो, बड़ा बकरा हो, एक साल का बकरा हो, छह महीने का बकरा हो, दो साल का बकरा हो, उसको सबसे पहले हमें किस बात का ध्यान रखना है। सबसे पहले हर पशु मालिक को, हर बकरी पालन करने वाले को, हर गोट फार्मिंग करने वाले को सबसे पहले अपने बकरे की डीवर्मिंग करवाना है। यह formula देने से पहले आप अपने बकरे की डीवर्मिंग जरूर करवाइए। डीवर्मिंग का मतलब होता है हर तीन महीने में अपने बकरे को एक पेट के कीड़े मारने की दवा हमें खिलानी है। वह दवा आप पेनाकुर दे सकते हैं, वह दवा आप एल्बेंडाजोल सायरप दे सकते हैं, वह दवा आप नीलजान दे सकते हैं, वह दवा आप ऑक्सीक्लोजानाइट लीवामाइसोल भी दे सकते हैं। यानी किसी भी कंपनी की हमें एक दवा से अपने बकरे की डीवर्मिंग करवाना है और हर तीन महीने में हमें अलग अलग साल्ट की गोली से डीवर्मिंग करवाना। यानी मान लीजिए आज आपने पेनाकोर से डीवर्मिंग करवा दी, अगले तीन महीने बाद आपको क्या करना है, ऑक्सीक्लोजानाइड लीवामाइसोल की सिरप से डीवर्मिंग करवाना। यानी हमें बार बार बदल कर डीवर्मिंग करवाना। ऐसा नहीं कि हर तीन महीने में आप पेनाकोर दे रहे हैं, नहीं नहीं, एक जैसी दवा हमें बिल्कुल नहीं देनी है। आज हमने पेनाकोर खिला दी, अगले तीन महीने बाद हम दूसरी दवा खिलाएंगे, उससे अगले तीन महीने बाद हम तीसरी दवा खिलाएंगे। क्योंकि डीवर्मिंग की केवल एक ही गोली नहीं आती, केवल एक ही साल्ट की गोली नहीं आती, पूरे 20 से 30 तरह की साल्ट की बोलस और सिरप हमें वेटनरी में पशुओं की डीवर्मिंग करवाने के लिए आसानी से मिल जाती है। तो आप इस बात का खास ध्यान रखना, आपको डीवर्मिंग सबसे पहले करवानी है। तीन महीने में हमें हर साल्ट की टेबलेट या सिरप को हमें यूज करके उस बकरे की हमें डीवर्मिंग करवानी, यानी पेट के कीड़े मारने के हमें उसको दवा देनी। जब आपने पेट के कीड़े मारने की दवा आपने अपने पशु को दे दी, आपने उस बकरे को दे दी, आपने उस गोट को दे दी, उसके बाद उसके बाद हमें क्या करना है साथियों, यहाँ पर हम अनाज का प्रयोग करेंगे। और अनाज भी कुछ ऐसा अनाज है जो हर पशु मालिक के घर मिलता है, हर भारत में रहने वाले और विदेशों में रहने वाले हर एक किसान के घर में यह अनाज आसानी से मिल जाता है। लेकिन खिलाने की विधियां किसी को पता नहीं है, उनको इसके बेनिफिट पता नहीं, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आपको यह वीडियो बता दूं, क्योंकि यह आपको जानकारी दे दूं। यदि आप भी यह वीडियो पूरी देख लेते तो आप भी अपने बकरे का वजन आसानी से बढ़ा लेंगे। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको चना लाना है। अब चना आपको डायरेक्ट नहीं लेना है, ना विदेशी चना लेना, आपको स्वदेशी देसी चना लेना है। देसी चने के नाम से आपको मार्केट में आसानी से चना मिल जाएगा। इसके साथ हमें पाँच से दस किलो गेहूं लेना है और पाँच से दस किलो हमें चना लेना है। इन दो तरह की चीज़ों का आप कमाल देखेंगे साथियों, जैसा मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। आपको क्या करना है, दस किलो आपने चना ले लिया, दस किलो आपने गेहूं ले लिया। इसको क्या करना है, क्या ऐसा ही खिला देना? नहीं, ऐसा कभी नहीं खिलाना है। सूखा बिल्कुल भी हमें अपने बकरे को नहीं खिलाना है। यदि आप ऐसा ही चना उठाकर उस बकरे को रख देंगे तो वजन नहीं बढ़ेगा, ऐसा गेहूं उठाकर बकरे को रख देंगे तो वजन नहीं बढ़ेगा। तो फिर हमें इसमें क्या करना है, क्या इसको सेकना है? नहीं सेकना है। इसमें दोस्तों आपको क्या करना है, मुट्ठी भर आपको गेहूं लेना है, मुट्ठी भर आपको चना लेना है। इन दोनों को आपको रोज शाम को पानी में भिगो देना है। यानी एक मुट्ठी आपने गेहूं ले लिए, एक मुट्ठी आपने चने ले लिए। इन दोनों चीज़ों को, इन दोनों फार्मूलों को, इन दोनों अनाज को हम क्या करेंगे, एक पानी का बर्तन लेंगे, उस पानी के बर्तन में हम रोज शाम को यह दोनों उसके अंदर हम डाल देंगे। रोज शाम को डालना है। जब सुबह आप देखेंगे कि यह चना आपने भिगोया था, जो गेहूं आपने भिगोया था, इसका साइज बड़ा हो गया है, अब यह पूरी तरीके से पक चुका है, पूरी तरीके से यह अंकुरित होने के कगार पर आ जाएगा और एकदम से पक जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, सुबह इसको पानी में से निकाल लेना है, पानी उस बकरे को पिलाना है, वह पानी हमें फेंकना नहीं है। अब कई पशु मालिक यह भी गलती करते हैं कि जिस पानी में चना और गेहूं भिगोते हैं उस पानी को फेंक देते हैं और केवल अनाज अपने पशु को खिलाते हैं। ऐसी गलती आपको बिल्कुल नहीं करना। आपको स्वच्छ पानी लेना है, एक मुट्ठी चना लेना है, एक मुट्ठी गेहूं लेना है, रोज रात को भिगो देना है। सुबह उठकर आपको क्या करना है, पानी अलग निकाल लेना और वह चना और गेहूं हमारा अलग निकाल लेना। जो हमने भिगोया था वह उस बकरे को आप खिला सकते हैं। चना और गेहूं एक एक मुट्ठी उस बकरे को आप खिलाइए। बाकी जो पानी बचता है हमारा, वह पानी बकरा जब भी दिन में पानी पीता है, अनाज खाने के घंटे दो घंटे बाद जब भी बकरा आपका पानी पिएगा, उस समय वह भिगोया हुआ पानी आप उस बकरे को पिलाइए। इससे हंड्रेड परसेंट आपको बेनिफिट मिलेगा। यह एक एक मुट्ठी किस बकरे की डोज है? यह एक एक मुट्ठी आपके 30 से 40 किलो बकरे की डोज है। यदि आपके बकरे का वजन एक क्विंटल है तो आप उसको दो दो मुट्ठी गेहूं और दो दो मुट्ठी आप उसको चने भिगो कर खिला सकते हैं। यदि आपके बकरे का वजन 10 किलो है तो आप उसको आधी मुट्ठी गेहूं और आधी मुट्ठी चना रात को भिगोकर सुबह खाली पेट खिला सकते हैं। ऐसे आप अपने बकरे को यह दवा खिलाइए, यह अनाज खिलाइए, आपको 100% आपको फ़ायदा मिलेगा। 100% पहले ही 10 दिन में और पहले ही 2 दिन में आपका बकरा जब फूलने लगेगा, आपका बकरा जब ग्रोथ करने लगेगा तो आपको इसका बेनिफिट नजर आएगा। यह भिगोना क्यों जरूरी है दोस्तों? यह भिगोने के बाद क्या होता है, अनाज हमारा कच्चा नहीं रहता है, चना हमारा कच्चा नहीं रहता है, गेहूं हमारा पक जाता है। जो डाइजेशन पूरी तरीके से बकरे के शरीर में जाने के बाद बहुत ही अच्छी तरीके से उसका पाचन होगा। जब अच्छी तरीके से पाचन होगा तो बकरे की ग्रोथ बहुत ही तेज़ी से बढ़ेगी। और इस चने में तो दोस्तों इतनी ताकत है ना, आपके बकरे का वजन डबल कर देगा एक महीने में, गारंटी लेता हूँ मैं। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, आप जहाँ तक चाहते हैं वहाँ तक खिला सकते हैं। हालांकि यह गेहूं बकरियों को नहीं खिलाना चाहिए जब खास करके प्रेग्नेंट बकरियां रहती है, क्योंकि अब यदि गेहूं यदि आप प्रेग्नेंट बकरी को खिलाएंगे तो वह उसका अबॉर्शन हो जाएगा, नहीं उसको वह बच्चा निकालने का उसको चांस रहता है, या बकरियों में गर्मी करता है। लेकिन चना यदि आप बकरी को भी देना चाहते हैं तो आप चना भिगोकर अपनी बकरी को भी खिला सकते हैं बकरे के साथ। दोस्तों हमारी वीडियो पसंद आए हो तो पशु मालिकों के साथ, वेटनरी डॉक्टरों के साथ जरूर शेयर करना, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.